एक और कोरोना के कारण लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है तो दूसरी और दुकानदार महेंगे दामों में सामगरी बेच कर लोगों की जेब धीली करने में लगे हुए हैं इसकी सूचना जब तहसिलदार को मिली तो वह मौके पर पहुँचे और दुकानदारों पर कारिफाई की बुर्खानपूर के मुख्य मंडी बासार में नायब तहसिलदार मंजू डाबर और खाद आपूर्ती अधिकारी भुपेंद्र चोपडा क्राहक बनकर किराना दुकान पर पहुँचे यहां पहुचकर उन्होंने 5 लीटर कुकिंग ओयल खरीदा तो पाया की MRP से अधिक दाम में सामान बेचा जा रहा है जिसके बाद दुकानों पर सील की कारिफाई की इसके अलावा तीन दुकानदार अनीश, कोफी और अमित ये तीनों भी होम डिलिवरी के पास बनवा कर दुकान से डिलिवरी दे रहे थे जिसके बाद ये तीनों दुकाने भी सील कर दी गई खबरों के हर पहलू पर है हमारी नज़र सलीके से दिखाते हैं हम सच्ची खबर एक ही एप पर आपको मिलेगी देश दुनिया की हर खबर हमारी सोशल वॉल की जरिये हों दुनिया से कनेक्ट मोबाइल पर एक टैप कर फ्री में पढ़े हमारा ईपेपर एक टैप पर देखे इंट्रस्टिंग शॉट वीडियो रदुभाशी अखबार के QR कोड को स्कैन कर देखे खबरे अभी इंस्टॉल करे रदुभाशी एप नायब तहसिलदार द्वारा की गई इस कारिवाई की हर तरफ तारीफ हो रही है ब्यूरो रिपोर्ट म्रदुभाशी नियोज म्रदुभाशी से जुणने के लिए वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले